28 फरवरी 2023 की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस को मनाने की जो शुरुआत हुई थी 1986 में हुई थी। इसको क्यों मनाते हैं? तो 28 फरवरी 1928 के दिन इतिहास बना था जब डॉक्टर सी वी रमन ने रमन इफेक्ट की, रमन प्रभाव की खोज की थी। इसके बाद विज्ञान में इस आधार पे बहुत सारी खोजें हुई। 1930 में इस काम के लिए इनको भौतिकी का नोबेल दिया गया और भारत के पहले ये वैज्ञानिक थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। 1986 में ये भारतीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत हुई, इस गौरव दिवस के रूप में। उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न इनको पुरस्कार मिला सी वी रमन को। उन्नीस सौ सत्तावन में इनको लेनिन शांति सम्मान मिला था। 2023 की जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, इसकी थीम क्या है? तो वैश्विक भलाई के लिए वैश्विक विज्ञान, वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान इस बार की थीम है। उत्तर प्रदेश ने शीरा नियंत्रण संशोधन विधेयक दो हज़ार तेईस पारित किया। किसानों पर या गुड़ पर कर नहीं लगाया जाएगा, लेकिन खांडसारी इकाई से बीस रुपये, ध्यान रखिएगा यही पूछेगा, बीस रुपये प्रति क्विंटल नियामक शुल्क लगेगा। अब आ, हो सकता है कि स्टेटमेंट दे दे किसी प्रकार का कर या नियामक नियामक शुल्क नहीं लगेगा, तो वो गलत हो जाएगा क्योंकि नियामक शुल्क लगाया गया है बीस रुपये प्रति क्विंटल। दूसरा है पूर्व विधायकों की जो पेंशन है उसको पहले दस हज़ार दिया जाता था, उसको बढ़ा करके अब कितना कर दिया गया है, पच्चीस हज़ार रुपये कर दिया गया है। ठीक। Modi shaping a global order in flux, ये किसकी पुस्तक है? ये दरअसल तीन लोगों ने मिलकर इसको एडिट किया है, संजय चिनॉय, विजय चौथवाले, उत्तम सिन्हा ने। प्राकथन लेखक इसके एस जयशंकर हैं, वर्तमान विदेश मंत्री भारत सरकार। और इसको लॉन्च किसने किया? जेपी नड्डा द्वारा लॉन्च किया गया। तीनों फैक्ट अलग-अलग हैं, लॉन्च किसने किया, प्राकथन लेखक कौन है और अर्थात फॉरवर्डेड बाय कौन है, एस जयशंकर हैं, और संजय चिनाय, विजय चौथा वाले, उत्तम सिन्हा, ये इसके लेखक हैं। अल्ट्रासैट ये क्या है? सैटेलाइट, एक मिशन है, टेलीस्कोपिक मिशन है। किसका है? इजराइल का है। और इजराइल देश का पहला टेलीस्कोप मिशन है, क्या नाम है? अल्ट्रासैट। ये नासा द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इंडियन फिस्कल फेडरलिज्म ये किसकी पुस्तक है? बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। आरबीआई के पूर्व गवर्नर why we Reddy की पुस्तक है, इसको लॉन्च किया गया। आईओसी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन 2046 तक, ध्यान रखिएगा कब तक ये समय सीमा, 2046 तक अपने सभी रिफाइनरियों में हरित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करेगी, 2046 तक।
तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव, ये फाइव स्टार क्वेश्चन में आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आ सकता है क्योंकि बहुत चर्चित रहा था, ठीक है। तो कश्मीर फाइल्स में की इसमें आलोचना हुई थी, इसके बाद ये चर्चा में आ गया था प्रकरण। तो ऐसे प्रकरण जो बहुत चर्चा में आ जाएँ, वहाँ से प्रश्न पूछने की गुंजाइश ज़्यादा हो जाती है। तो ये पणजी गोवा में आयोजित हुआ था। इसमें सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का गोल्डन पिकाक अवार्ड किसको मिला? I have electric dreams को। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का नादेर सेवर को मिला था। सर्वश्रेष्ठ, हालाँकि थोड़ा पुराना हो गया दो तीन महीने का, लेकिन आ सकता है पक्का एग्ज़ाम में। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन है? Vahid Mobasheri. No and movie के लिए इसके निर्देशक और अभिनेता को पुरस्कार मिला। वहीं डेनियला मारिन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला इलेक्ट्रिक ड्रीम्स के लिए, I have electric dreams के लिए। सबसे महत्वपूर्ण है कि कार्लोस सौरा जो कि कहाँ के हैं, स्पेनिश निर्देशक हैं, Satyajit Ray life time achievement award मिला और चिरंजीवी को film personality of the year का पुरस्कार मिला। वडोदरा गुजरात में यूथ ट्वेंटी इंडिया शिखर सम्मेलन का आयोजित आयोजन हुआ। कहाँ पर? वडोदरा गुजरात में। मध्य प्रदेश, यहाँ सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीत ली? मध्य प्रदेश ने किसको हराकर जीत ली? महाराष्ट्र को हराकर जीती। तो मध्य प्रदेश ने इतिहास बना दिया, सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप जीत करके किसके खिलाफ? महाराष्ट्र के खिलाफ। आठवां महिला टी ट्वेंटी विश्व कप ये दक्षिण अफ्रीका में आयोजित हुआ था। किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को फाइनल में हरा करके छठी बार, सोचिए आठ बार विश्व कप हुआ है महिलाओं का और छह बार ऑस्ट्रेलिया टूर्नामेंट को जीत गया। तो किस तरह से दबदबा है ऑस्ट्रेलिया का टी ट्वेंटी महिला विश्व, महिलाओं का किस तरह से दबदबा है, ये बात ध्यान देने योग्य है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023, ये आईपीआर इंडेक्स जो कि यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा 50 वैश्विक संकेतकों के आधार पर जारी होता है प्रतिवर्ष। इसमें पहले स्थान पे यूएसए, दूसरे स्थान पे यूके, तीसरे स्थान पे फ्रांस हैं। 55 देशों के लिए जारी हुआ है, जिसमें भारत का जो स्थान है इस बार बयालीसवां है। पिछली बार भारत चालीसवें स्थान पे था। ध्यान देने वाली बात है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।